दोस्तों साल 1949 में उडिशा के गरीब परिवार में एक बच्चे का जन्म होता है इस बच्चे को शुरुआत से ही आर्ट बनाने का शौक था गरीबी के कारण उस समय उडिशा शरकार में रुस्ता एडमिशन देली के जाने माने कॉलेज में करा दिया देली जाने के बाद उस लड़के के पास अच्छा कॉलेज तो था पर देली में रहने का ठिकाना नहीं था वो सुबे को कॉलेज जाता था और शाम को देली के कैनोट पेस पर लोगों की पेंटिंग बनाया करता था एक दिन साल उस बचटकर में शैरलेट नाम के एट विदेशी महिला इंडिया घूमने आती है और देली जाकर उस लड़के से अपनी पेंटिंग बनाने को कहती है लड़के ने कुछ समय में ही उसकी हुबो पेंटिंग बना दी जिसे देकर वो महिलाग खुश हो जाती है और वहीं दोनों की दोस्ते भी हो जाती और कुछी समय बाद दोनों शाथी कर लेते हैं बर कुछ हफतों में ही शैरलेट का वीजा खत्म हो जाता है करीब पांच महीरों में स्वेटन पहुच जाता है और वहाँ अपनी पत्मी से मिलता है ये लड़का कोई और नहीं बलकि भारत के जाने मने आर्टेस्ट प्रदोनी कुमार महानन्दिया है